हे प्रोग्रामर्स, Java के अंदर काफी लोगों ने NetBeans IDE को चूज किया है, तो बस इसी को करेंगे हम Install. बीच में जरूरत पड़ेगी Java की, उसको भी करेंगे Install, और फिर लास्ट में बिगिनर्स के लिए NetBeans को कैसे सेटअप करना है वो भी हम बताएंगे, और तो और एक छोटा सा हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम बनाएंगे और आपको टेस्ट कराएंगे। और हाँ, इसी प्रकार आप टेक में हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखते रहना चाहते हो तो चूक मत जाना टेकअप के नए अपडेट्स को। तो दोस्तों, मेरा नाम है Yogendra Choudhary, आप है टेकअप पर, चलिए let's go. तो दोस्तों, अब हम आ गए कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले हमको चेक करना है कि हमारा कंप्यूटर के अंदर Java Install है या नहीं। तो सिंपली आइए सीएमडी के अंदर, वहां पे आपको टाइप करना है Java माइनस वर्जन। जैसे आप लिख के एंटर मारोगे, अगर यहाँ पे Java को वर्जन दिखा देता है जैसे कि 18.0 या फिर 19.0 या फिर 20.0, आपका जो भी शो हो रहा है, तो इसका मतलब आपके कंप्यूटर के अंदर Java इंस्टॉल्ड है। तो सिंपली आप NetBeans के लिए इंस्टॉलेशन के लिए आप जा सकते हो। पर अगर आपके जैसे मेरी एरर आ रही है not recognise वाली, अगर आपके भी यही आ रही है तो आपको Java यहाँ पे Install करना पड़ेगा। तो फिर वीडियो को पूरी देखो। सिंपली इसको Download करने के लिए आज एक गूगल क्रोम के अंदर आप सर्च करिए Java JDK Download. ये जो oracle.com वाली वेबसाइट है इसको ओपन कर लीजिए। यहाँ पे आपको लेटेस्ट वर्जन यहाँ पर Download करना है Java का। तो आपको Windows, लिनक्स या मैक, फिर उसका जो इंस्टॉलर है वो यहाँ पे आपको Download कर लेना है। ये कुछ डेढ़ सौ एमबी का है, तो होने देते इसको Download. फिर उसके बाद हम इस एप्लीकेशन को रन करना है। फिर नेक्स्ट कर दीजिए। फिर यहाँ पे मेन रोल प्ले होता है वो होता है लोकेशन का। दोस्तों अगर आप चाहो कोई और लोकेशन पे इसको Install करने के लिए तो फिर आप सिंपली ब्राउज के अंदर जाके लोकेशन देके आप Java को Install कर सकते हो। पर हम डिफॉल्ट यही रहने देते हैं सी प्रोग्राम फाइल्स फिर Java, ये नॉर्मल रहने देते हैं, पर इसको ध्यान जरूर रखना कि कहाँ Java आपका Install हो रहा है। सिंपली नेक्स्ट कर दीजिए, ये ऑटोमेटिकली एक छोटा सा प्रोसेस है इंस्टॉलेशन का, ये पूरा हो जाएगा। फिर इसको क्लोज कर दीजिए। अरे रुको रुको, Java Install नहीं हुई अभी तक, और भी कुछ सेटिंग करनी है। जाइए my computer के अंदर, सिंपली वहां पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज के अंदर आ जाइए, वहां पे एडवांस सिस्टम सेटिंग्स, यहाँ पे नीचे आपको एनवायरमेंटल वेरिएबल्स दिख जाएगा। दोस्तों तो जैसे सिंपली आप इसको ओपन करोगे आपके सामने दो बॉक्स यहाँ पे शो होंगे। एक ऊपर वाला होगा जो कि पर्टिकुलर एक यूजर के लिए होगा, जो कि यहाँ पे नाम देख सकते हो हमारे यहाँ पर टेकअप यूजर के लिए है, जो कि सिंपली एक यूजर के लिए यहाँ पे रूल लागू होगा। दोस्तों ये ऊपर का डब्बा और नीचे के डब्बे में सिर्फ यही डिफरेंस है कि अगर आप पहले डब्बे के अंदर कोई रूल बनाते हो तो सिंपली जो नाम लिखा है यूजर का उसी के अंदर आपको रूल लागू होगा, और अगर नीचे वाले डब्बे के अंदर बनाते हो तो फिर जितने भी आपके कंप्यूटर के अंदर यूजर है उन सब के लिए रूल लागू हो जाएगा। अगर आपको नीचे वाले डब्बे के अंदर रूल बनाना है तो सिंपली आप खाली जगह पे माउस कर्सर को ले जाके लेफ्ट क्लिक करिए, फिर सिंपली यहाँ पे एडिट के ऊपर प्रेस करें, फिर सिंपली नाम कुछ भी आप दे देते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे देते हैं Java, और यहाँ पे लोकेशन दोस्तों आपको जरूर यहाँ पे ध्यान से देनी है। वापस से खोलिए my computer को, सी के अंदर, प्रोग्राम फाइल्स के अंदर, फिर यहाँ पे Java के अंदर, फिर JDK के अंदर, फिर बिन के अंदर। अब ये जो लोकेशन आपको यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर लेनी है, फिर सिंपली ओके कर देना है बस। और अगर आप चाहते हो फिर एक सिंपली पर्टिकुलर यूजर के लिए जैसे नीचे वाला एडिट किया था वैसे ऊपर वाले को भी एडिट कर लीजिए, और यहाँ पे वेरिएबल नेम आप दे सकते हो Java अंडरस्कोर होम, और यहाँ पे लोकेशन दोस्तों यहाँ पे प्लीज प्लीज ध्यान दें कि वहां पे हमने बिन तक दी थी और यहाँ पे हमको सिर्फ JDK तक ही देनी है। तो सिंपली एक फोल्डर बैक आ जाइए JDK तक और यहाँ पे लोकेशन कॉपी पेस्ट कर लीजिए, फिर सिंपली ओके ओके करके सबको काट दीजिए। फिर वापस खोले सीएमडी को, और वही कमांड टाइप करिए जावा माइनस वर्जन। इसे टाइप करके एंटर मारोगे दोस्तों आप देख सकते हो कि हमारे यहाँ पे जावा Install हो चुकी है। अब बात रही NetBeans की, वापस जाइए गूगल क्रोम के अंदर, वहां पे टाइप करिए NetBeans Download. यहाँ पे apache.org वाली जो, जो वेबसाइट है ये एक ऑफिशियल वेबसाइट है, तो सिंपली इसको ओपन कर लीजिए। पर ध्यान रहे दोस्तों यहाँ पे लेटेस्ट से लेटेस्ट वर्जन आपको यहाँ पे Install करना है, जो सबसे ऊपर हो उसी को Download कर लीजिए। जैसे आप Install के ऊपर आओगे, डॉट ए सी को आप इसे Download करने के लिए जाओगे, यहाँ पे यहाँ पे दो लिंक आएगी, तो कोई से भी आप जा सकते हो। हम जैसे कि चले जाते हैं ऊपर वाले के अंदर, फिर बाद में इसको Download होने देते हैं। ये लगभग चार सौ एमबी तक का है, तो बस Download होने देते हैं। फिर बाद में जैसे हम इसको रन करेंगे आपके सामने कुछ ऑप्शंस आएंगे, आप चाहो तो इसको कस्टमाइज भी कर सकते हो, पर यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे, फिर वापस से टिक मार्क करके नेक्स्ट। दोस्तों अब देखो वापस यहाँ पे लोकेशन वाला पार्ट आ गया है, इसने हमारे जहाँ पे Java Install है वो इसने ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर ली है। अगर यहाँ पे आपके डिटेक्ट नहीं कर रहा है तो सिंपली आप ब्राउज के अंदर जाके अपनी Java की लोकेशन यहाँ पे दे सकते हो। फिर सिंपली नेक्स्ट कर दीजिए और यहाँ पे इंस्टॉलेशन स्टार्ट कर लेते हैं। थोड़ा सा प्रोसेस है, हो जाएगा, फिर इसको फिनिश कर दीजिए। जैसे आप देख सकते हो पूरा प्रोसेस हो चुका है, हमारे सामने डेस्कटॉप एक आइकन भी बन चुकी है NetBeans की। तो बस अब इंस्टॉलेशन तो हो गया है, तो बस इसको ऑन करिए। लेफ्ट साइड में आपको एक ऑप्शन दिखेगा फाइल नाम का, उसके अंदर जाके न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर आ जाइए। फिर आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, लेफ्ट वाले के अंदर हम चले जाते हैं जावा विद मेविन के अंदर और राइट साइड में आपको सेलेक्ट करना है जावा एप्लीकेशन। फिर सिंपली नेक्स्ट कर दीजिए। ये ऑटोमेटिकली आपका जो अपडेट्स वगैरह होगी या फिर कुछ फाइलें बाकी होगी उसको ऑटोमेटिकली Download करके यहाँ पे एक्टिवेशन कर देगा। फिर ये पूरा होते ही आपके सामने एक बॉक्स खुल जाएगा, तो जो यहाँ पे नाम डाल सकते हो और यहाँ पे कुछ और लोकेशन देना चाहो तो दे सकते हो, पर सिंपली हम यहाँ पे बिगिनर के लिए सेटअप कर रहे हैं तो कुछ नहीं छेड़ेंगे, सिंपली फिनिश कर देंगे। इसके बाद अब ये चार ऑप्शन आपको लेफ्ट साइड में दिख रहे हैं, जिसका नाम है source packages, dependencies, Java dependencies और प्रोजेक्ट्स। ये एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले करते हैं जावा के अंदर। तो सिंपली सोर्स पैकेजेस के अंदर जैसे कि आप आओगे अंदर, उसके अंदर एक ऑप्शन मिलेगा, उसके ऊपर राइट क्लिक करके आपको न्यू क्लास के अंदर आ जाना है। फिर यहाँ पे सिंपली आप अपना जो भी प्रोजेक्ट का नाम देते हैं, जैसे कि हम दे देते हैं यहाँ पे हेलो वर्ल्ड, और यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। फिर बस सिंपल से हमने यहाँ पे कमांड यहाँ पर टाइप कर ही लिया है, तो सिंपली आपको रन करके आपको बता देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो कि हमारे यहाँ पे हेलो वर्ल्ड का जो प्रोग्राम था यहाँ पे सक्सेसफुली रन हो चुका है। कोई भी डाउट आ रहा है इस वीडियो के रिलेटेड, कोई भी आपको प्रॉब्लम आ रही है, कमेंट जरूर करना, आपके लिए मैं कुछ ना कुछ रिप्लाई करने की या सोल्यूशन करने की जरूर ट्राई करूंगा। अभी के लिए दोस्तों बाय बाय।